Story with Binaca. सुनिए कहानी Binaca की जुबानी। लीजिए, हाजिर है Pragati Gupta की कहानी tamacha. Ankit, I am feeling suffocated, stop the car. Ankit, stop the car. नशे में धुत लड़खड़ाती आवाज में भूमि जोर से चिल्लाई। कार का एसी मिनिमम टेम्परेचर पर है भूमि, विंडो ग्लास नीचे कर लो। रात के बारह बज रहे हैं, कार से उतरना ठीक नहीं। दस पंद्रह मिनट में घर पहुंच जाएंगे। अंकित ने भूमि को शांत करते हुए कहा। मुझे क्यों अपने हुक्म का गुलाम बनाना चाहते हो अंकित? मैंने कहा गाड़ी रोको तो रोको, नहीं तो चलती गाड़ी से कूद जाऊंगी। You bloody fool, son of a bitch. आखिरी गाली सुनते ही अंकित के क्रोध का पारा हाई हो गया। वो गाड़ी एक तरफ खड़ी करके भूमि से बोला, गाड़ी से बाहर निकलो तुम। तुम्हें बोलने की बिल्कुल तमीज नहीं। नशे में तुम्हारी बोली भाषा मुझे गालियों के जैसे लगती है। नशे में जो जहर तुम उगलती हो वो तुम्हारे अंदर की गंदगी है। काफी समय से नोट कर रहा हूं, तुम्हें बहुत बार समझाने की कोशिश की। मुझे पहले पता होता तो। अंकित के इतना बोलते ही मानो भूमि का अहम चोटिल हो गया और वो गाड़ी से नीचे उतर पड़ी। अंकित इतनी रात को भूमि को सड़क पर अकेले नहीं छोड़ सकता था। वो भी गाड़ी से उतरकर उसके पास पहुंच गया। बढ़ती रात के साथ ट्रैफिक कम हो जाने से भूमि की आवाजें अब वातावरण में गूंजने लगी। पहले पता होता तो क्या बोलना चाहते हो? You bastard, I am not going with you, leave me alone. तुम खुद को समझते क्या हो? तुम खुदा नहीं हो मेरे। पार्टी में नुपुर के साथ कैसे चिपक कर बातें कर रहे थे तुम, और जब मैंने रोहित से बातें करना शुरू किया तो मेरे पास आ गए। तुम मुझ पर पाबंदियां थोपकर खुद आजाद रहना चाहते हो। You cheater, तुम कमीने हो। तुम्हें अपनी आजादी चाहिए, मेरी आजादी का क्या? मुझे बगैर बताए कहां कहां घूमते हो और मुझसे चाहते हो कि तुम्हें सब बताऊं।
नुपुर मेरी कलीग है भूमि, तुम्हें किसने कहा कि घूमने गए थे? काम के सिलसिले में ऑफिस क्लब में बैठकर कॉफी पीना कोई घूमना नहीं है। मेरे अंडर बहुत सारे लोग काम करते हैं, सबको कोऑर्डिनेट करना होता है। तुम्हें बताया भी था। मैं अगर तुम्हारी गतिविधियां पूछता हूं तो अपनी भी बताता हूं, ताकि एक दूसरे से बातचीत बनी रहे। नशे ने भूमि के दिमाग को अपाहिज कर दिया था। एक और भूमि का अंग्रेजी में सड़क छाप गालियां उगलता हुआ मुंह उसके कुंठित दम्भ को संतुष्ट कर रहा था, दूसरी ओर उसको चुप करवाने के लिए अंकित की गालियों का कांटा यू बिच पर ही आकर बार बार अटक जाता था। दोनों के तन पर सजे हुए महंगे कपड़े, धारा प्रवाह अंग्रेजी गालियां और उंगलियों के बीच दबी हुई सिगरेटें पढ़े लिखे होने पर प्रश्न चिन्ह लगा रहे थे। पूरी पार्टी में अंकित सभी दोस्तों के सामने भूमि की बातों को संभालने की कोशिश में लगा रहा। अब सुनसान सड़क पर भूमि को देखकर लग रहा था वो सरेआम उसका तमाशा बनाने के लिए सिर्फ लड़ने के बहाने ढूंढ रही थी, क्योंकि उसकी बातों के ओर छोर नहीं थे। नशे में उसके लड़ने के मुद्दे बार बार बदल रहे थे। तभी अचानक भूमि ने एक साथ कई तमाचे अंकित के गाल पर जड़ दिए और अंकित के ऊपर थूकते हुए बोली, I hate you Ankit, call your mama papa, वो दोनों तुम्हारे साथ आकर रह लेंगे। अगर मेरे साथ रहना है तो मुझे अपनी फ्रीडम चाहिए। मेरी अपनी जिंदगी है, मुझे तुम्हारी दी हुई फ्रीडम के हिसाब से नहीं चलना। तुम बदल गए हो अंकित, तुम्हें मेरी खुशियों की परवाह नहीं रही। तुम चाहते हो तुम्हारे माँ बाप के संग समय गुजारूं। अरे रिटायर्ड तो वो हुए हैं, मैं नहीं। उनके लिए मैं खुद को चार दीवारी में कैद क्यों करूं? सरेआम सड़क पर इस तरह की अप्रत्याशित बातों के लिए अंकित बिल्कुल तैयार नहीं था। आज पहली बार दोनों के बीच के मनमुटाव सड़क पर आ गए थे। ऐसा कभी नहीं हुआ कि भूमि को किसी ने कहीं जाने से रोका हो। बदमिजाज भूमि को पार्टीज की जबरदस्त लत थी। नशे में गाली गलौच व कभी कभी हाथापाई करके वो अपनी कुंठाओं को शांत करती थी। कई बार अंकित को महसूस होता कि उसको मनोचिकित्सक की जरूरत है, पर भूमि को ये बात बोलना खुद के गले में घंटी बांधने जैसा था। जब भी अंकित ने समाधान सोचने की कोशिश की, उसका उलट ही देखने को मिला।
रात बारह बजे स्ट्रीट लाइट के नीचे दोनों को लड़ता हुआ देखकर आते जाते इक्का दुक्का लोग नजर डालकर आगे बढ़ रहे थे। आजकल परिचितों के पचड़े में भी कोई नहीं पड़ता, तो अपरिचितों के फटे में कौन टांग डालता। कुछ इस तरह तमाशाई बनना आने जाने वाले लोगों को कौतूहल में जरूर डाल रहा था। दोनों की गूंजती आवाजों ने आसपास के कुछ घरों की खिड़कियां खुलवाई, पर जैसे जैसे एक एक खिड़की खुली वैसे वैसे बंद भी होती गई। बड़े बड़े मकानों की बंद खिड़कियों के पीछे के सच भी अधखुले होते हैं। जितनी खामोशी बाहर होती है, अक्सर उतना ही शोर अंदर होता है। ऐसे ही बड़े घर से जुड़ा एक सच आज सड़क पर था। अंकित अपनी अटपटी स्थिति को भांपकर भूमि से जोर से बोला, भूमि गाड़ी में बैठो, घर चलो, घर पर बातें करेंगे, लोग सुन रहे हैं। I don't care, लोग सुनते हैं तो सुने। You bastard. बोलकर जैसे ही भूमि ने अंकित के मुंह पर दो चार तमाचे और लगाकर जैसे ही वापस थूका, अंकित ने अपने एक हाथ से उसका हाथ कसकर पीछे की तरफ मरोड़कर अपने दूसरे हाथ से मुंह पर लगे थूक को रुमाल से पोंछा, मगर गुस्से में भूमि को फिर से यू बिच ही बोल पाया। भूमि की गालियों का शब्दकोश अंकित के शब्दकोश से कुछ ज्यादा ही समृद्ध था। सिर पर चढ़ी हुई शराब ने भूमि की बुद्धि हर ली थी। उसके चीखने चिल्लाने से हताश अंकित के सब्र का बांध अब टूट चुका था। भूमि किस बात पर लड़ना चाहती थी और किस बात को दोहरा दोहरा कर लड़ रही थी, अंकित की समझ से बाहर था। भूमि के थूकने से अंकित का नशा काफुर हो चुका था। गालियों और थूकने की चोट इतनी गहरी थी कि अंकित जोर से चिल्लाया, मैं घर जा रहा हूं, अगर तुम्हें आना हो तो पांच मिनट में गाड़ी में आकर बैठ जाना। खूब तमाशा बन चुका है हमारा, और भी बनाना हो तो यहीं बैठकर अकेले बनाओ। बोलकर अंकित गाड़ी में जाकर बैठ गया। पांच सात मिनट तक भूमि का इंतजार कर जैसे ही अंकित ने गाड़ी स्टार्ट की, उसे भूमि की गूंजती हुई आवाज सुनाई दी, कमीने हो तुम अंकित, बहुत कमीने। और चुपचाप वो गाड़ी में आकर बैठ गई।
आज से दो साल पहले भूमि और अंकित किसी दोस्त की पार्टी में मिले थे। दोनों में प्यार हुआ और घर वालों को राजी कर शादी कर ली। अंकित की बहुत अच्छी नौकरी थी, रुपए पैसे की कोई कमी नहीं थी। अंकित के दोस्तों को उसके प्रमोशन की पार्टी चाहिए थी। यू एस बेस्ड इस कंपनी में काम करते हुए अंकित को लगभग दस साल हो चुके थे। अपनी मेहनत और व्यवहार के बल पर वो एच आर हेड प्रमोट हुआ था। वीकेंड पार्टी के लिए शहर के एक बड़े होटल में अंकित और भूमि के बचपन के मित्र और सहकर्मी इकट्ठे हुए। दोस्तों में खूब बातें, मस्ती और गप्पबाजियां हुई। पार्टी में कुछ ज्यादा पीना पिलाना हो जाने से कुछ दोस्त ज्यादा बोलने लगे थे तो कुछ गुम होकर सिर्फ मुस्कुरा रहे थे। ड्रिंक ओवर होने के बाद दोस्तों की चुहलबाजियों में सबको खूब माहौल सूझ रहा था। भूमि भी उन्हीं में शामिल थी। अंकित ज्यादा ड्रिंक नहीं करता था। दोस्तों का साथ देने के लिए उसने बस एक पैग स्टार्टर्स के साथ ली थी, पर भूमि बैठने की स्थिति में नहीं थी। जैसे जैसे भूमि पर नशा चढ़ रहा था, उसका अपनी बोली भाषा से कंट्रोल खत्म होने लगा था। पार्टी के शुरू में जो अंकित उसके लिए मेरा सोना, मेरा बाबू था, वही पार्टी के खत्म होने तक नालायक बन चुका था। भूमि को खुद नहीं पता था वो क्या बोल रही है। भूमि अक्सर दोस्तों के बीच बोला करती थी, स्ट्रेस रिलीव करने के लिए ड्रिंक्स और पार्टियां बहुत जरूरी है। यही बात जब वो अंकित को बोलती तो वो पूछता, कौन से स्ट्रेस हैं भूमि तुम्हें जिनको तुम नशे में भूलना चाहती हो? जहां तक सोशल ड्रिंकिंग की बात है, सब ठीक लगता है। मुझे भी बताओ अपने स्ट्रेस, मिलकर सॉल्व करेंगे। अभी तो हमारे बच्चे भी नहीं हैं, उनसे जुड़ी कोई समस्याएं भी नहीं हैं। घर में भी खूब नौकर है, हम दो लोग बस। भूमि के पास अंकित की बातों का कोई ठोस स्पष्टीकरण नहीं होता था। बस यही बोलती, तुम नहीं समझोगे अंकित औरतों के स्ट्रेस को। सब कुछ होने के बाद भी पार्टीज करने और पीने के बहाने खोजना भूमि के व्यक्तित्व का हिस्सा था। शनिवार को देर रात पार्टीज करना और शराब के नशे में घर लौटना, पूरा इतवार लगभग सोकर गुजारना उसके रिलैक्स होने का तरीका था। अंकित हमेशा उसके साथ नहीं जा पाता था, फिर भी कोशिश करता अगर फ्री है तो भूमि के साथ जरूर जाए। प्रमोशन के बाद उसकी जिम्मेदारियां बढ़ गई थी, ऑफिस का काम काफी रहता था। आज की पार्टी के बाद भूमि ने जब अंकित को अनशंट बोलना शुरू किया, वो फिर अंकित के चुप करने पर भी नहीं रुकी।
अंकित, तुमने मेरे दोस्त शिशिर को पार्टी में क्यों नहीं बुलाया? मैंने अपने दोस्तों की लिस्ट दी थी ताकि तुम खुद उनको इनवाइट करो। बोलो, जवाब दो। यहां तुम्हारे सारे दोस्त हैं और मेरे दोस्तों में से सिर्फ पांच दोस्त क्यों? शिशिर मेरा सबसे अच्छा दोस्त है और तुम्हारी है ना उससे, इसीलिए तुमने उसे नहीं बुलाया है ना? अंकित ने भूमि को धीमी आवाज में समझाने की कोशिश की। भूमि, उसको भी बुलाया था, वो कहीं बिजी था। तुम्हें किसने बोला नहीं बुलाया? तुम्हें भी तो खुली छूट थी, किसी को भी बुला सकती थी। हम दोनों की पार्टी है, दोनों के सभी दोस्त आ सकते हैं। झूठे हो तुम अंकित, तुमने सिर्फ एक बार उसको आने का बोला क्योंकि तुम नहीं चाहते थे कि शिशिर आए। चढ़ रही है भूमि तुम्हें, संभालो खुद को। क्या संभालूं खुद को? बोलो ना, क्यों संभालूं? ताकि तुम्हारी पोल न खोल दूं। एक पैक और बनाओ मेरे लिए। You are full Bhumi, let's have food, nobody is taking now. चलो खाना लेते हैं सबके साथ। क्यों फालतू की बातें करके खुद की बेइज्जती करवा रही हो भूमि? होश में रहो प्लीज। तुम कौन होते हो मुझे रोकने वाले? Don't try to dominate me, I am your wife. खरीदी हुई बांदी नहीं हूं जो तुम्हारा हुक्म मानूं। Stop treating me like a child. Give me one more drink. Ankit ने भूमि को एक और ड्रिंक बनाकर दे दी ताकि दोस्तों के सामने और बेइज्जती न हो। डिनर के बाद जिन दोस्तों को खूब चढ़ी थी, अंकित ने पहले उनको गाड़ियों में बिठाकर रवाना किया। फिर उसने भूमि को अपनी गाड़ी में बिठाया और घर के लिए रवाना हो गया। अंकित अपने आप को ड्राइविंग में फोकस कर गाड़ी में चल रही गजलों को सुन रहा था। उसने सपने में भी नहीं सोचा था कि भूमि सड़क पर इस तरह नाटक करेगी। घर आते ही अंकित ने भूमि को सहारा देकर उतारा और बिस्तर पर जाकर लेटा दिया। भूमि तो बेसुध सो रही थी, पर आज सड़क पर जो हुआ अंकित को शांत नहीं होने दे रहा था। आज पहली बार अंकित को खुद से घृणा हुई। भूमि घर से ही किसी कंपनी के लिए ऑनलाइन पार्ट टाइम काम करती थी। अंकित के विचारों का खुलापन और उसका हैंडसम होना भूमि के स्वभाव को सूट करता था। अंकित के ऑफिस की हर दूसरे वीकेंड पर होने वाली पार्टीज, डांस मस्ती, सभी कुछ भूमि के स्वभाव से मेल खाता था। दोनों के पास महंगी गाड़ियां और अपना घर था। सब अंकित का किया हुआ निवेश था।
भूमि अपनी कमाई या तो खुद पर ही खर्च करती या अपनी बचत करती। ब्यूटी पार्लर, स्पा जाना और शॉपिंग करना भूमि को मानसिक तसल्ली दिया करते थे। भूमि जितनी सुंदर और स्मार्ट थी, उतनी ही बददिमाग भी थी। माँ बाप की लड़ाइयों के बीच पली बड़ी भूमि ने क्लास ग्यारह से पब्स और बार जा जाकर ड्रिंक्स की लत पाल ली थी। अंकित को ये सब बातें छह महीने की कोर्टशिप के दौरान नहीं पता चली। भूमि ने सोशल ड्रिंकिंग की बात तो स्वीकारी थी, जो कि आजकल आम बात थी। शुरू के लगभग एक साल तक अंकित का प्यार भूमि की स्वच्छंदता के आड़े नहीं आया। अंकित का हर बार भूमि को बहुत प्यार से समझाना उसको और ज्यादा उच्छृंखल बना रहा था। अंकित का झुकना उसके अहम की संतुष्टि थी। ज्यों-ज्यों घर की जरूरतों ने भूमि से समर्पण की ज्यादा अपेक्षा की, भूमि की उलझनें बढ़ने लगी। उसकी बदमिजाजी घर के नौकरों को भी बहुत दिनों तक टिकने नहीं देती थी। शादी के साल भर बाद जब भी दारू पार्टी होती, दोनों के बीच छुटपुट गाली गलौच होना कोई नई बात नहीं थी। नशा उतरते ही सब सामान्य करने की कोशिश की जाती। बात करने की पहल हमेशा अंकित की तरफ से होती। प्रेम विवाह होने के बाद भी भूमि को किसी बात पर झुकना गवारा नहीं था। भूमि को अपनी खूबसूरती पर भरोसा था कि अंकित उसके आगे झुकेगा ही, जबकि अंकित के पहल करने की वजह दूसरी थी। अंकित अपने विवाह को सफल बनाने की हर संभव कोशिश करता रहा, ताकि माँ बाप को कभी ये न लगे कि उसका निर्णय गलत था। पर दो जनों के जतन की खाद से ही रिश्ते मधुर होते हैं, ये समझ आना भी जरूरी था। कितना भी झगड़ा होता, अंकित सवेरे की कॉफी भूमि को खुद बनाकर देता। ऑफिस के बाद अधिकतम समय भूमि के साथ गुजारने की कोशिश करता। उसने हमेशा अपने पापा मम्मी को शांति और प्यार से जीवन जीते देखा था। माँ बाप अपने मित्र की बेटी से उसकी शादी करवाना चाहते थे, पर बेटी की पसंद को उन्होंने मान लिया। अंकित की लगातार पोस्टिंग बड़े शहरों में हुई, जहां बहुत रिश्तेदारों की आवाजाही नहीं रही। अंकित के पापा मम्मी की भी नौकरी होने से दोनों का बहुत कम दिनों के लिए अंकित के पास आना होता था। गत वर्ष जब दोनों रिटायर्ड हुए तो अंकित के बहुत कहने पर दो महीने का प्रोग्राम बनाकर आए। अति स्वच्छंद भूमि परिवार समाज में रहने के तरीके भूल चुकी थी। मुंहफट भूमि के कुछ भी बोलने से सामने वाला छेंप जाता था, पर उसको कोई फर्क नहीं पड़ता था। अंकित ने शुरू शुरू में भूमि को पैम्पर किया, क्योंकि उसकी मर्जी की शादी थी। दोनों को आपस में हाथ मार मार कर बातें करना प्यार जताना लगता था। एक बार मां ने शुरुआत में ही अंकित को टोका भी था।
अंकित बेटा, तुम दोनों प्यार में एक दूसरे पर हाथ चला चला कर बातें करते हो। कुछ इस तरह बातें करने से कहीं तुम दोनों के हाथ खुल न जाएं बेटा। तब अंकित ने मां की बात को हंसते हुए नजरअंदाज किया था। मां, आप चिंता न करें, ऐसा कुछ नहीं होगा। उस समय अंकित को भूमि के अंदर छिपी स्वच्छंदता के विकराल पैशाचिक रूप का पता नहीं था, पर मां को भूमि के परिवार के बारे में शादी के बाद अच्छे से पता चल चुका था। उसके पिता आर्मी में थे। वीकेंड पार्टीज, नाच गाना, मस्ती, ये सब भूमि ने बचपन से देखा था। भूमि ने बचपन से ही उन दोनों को खूब लड़ते भिड़ते देखा था। तभी लड़ाई झगड़ा करना उसके लिए शर्म का सबब कभी नहीं बना। भूमि के माँ बाप का डिवोर्स उनकी शादी के दस साल बाद हो गया था। घर के असामान्य माहौल ने उसे उद्दंड और वाचाल बना दिया था। अंकित के माँ पापा जब दो महीने के लिए आए तब भूमि अक्सर अपने मित्रों के साथ पार्टीज में चली जाती और माँ पापा ज्यादातर समय नौकरों के साथ बिताते। अंकित भूमि को बोलता भी था, भूमि, मम्मा पापा कुछ दिनों के लिए आए हैं, मैं ऑफिस से आते जाते काफी लेट हो जाता हूँ। तुम उनकी इकलौती बहू हो, उनके साथ समय गुजारोगी तो अच्छा लगेगा। अंकित का कुछ भी बोलना भूमि के दंभ को ललकारना होता था। छोटी छोटी बातों पर वो बहस पर उतर आती। ऐसा क्या हो जाएगा जो कुछ घंटे दोस्तों के साथ समय गुजारने चली जाऊंगी? कितनी बात करूंगी तुम्हारे मम्मी पापा से। तुम्हें इतनी ही फिक्र है तो कुछ दिन की छुट्टी लेकर बैठ जाओ ना। वैसे भी दारू की अति ने उसका मुंह खोल दिया था। अब सब खुला ही था। शायद उस रोज मां ने दोनों के बीच की बातें सुन ली थी, तभी दो महीने के लिए आए हुए मां पापा बीस दिन बाद ही बोले, अंकित बेटा, हम दोनों की वापसी के टिकट करवा दो, कुछ बैंक से लेटर आए हुए हैं, हमको जाना होगा। अंकित ने जब ज्यादा डिटेल पूछी तो मां ने कहा, और भी कुछ काम है बेटा, जल्दी ही वापस प्रोग्राम बना लेंगे। जिस दिन दोनों निकलने वाले थे, मां ने वापस अंकित और भूमि से कहा, तुम दोनों खुश रहो बेटा, जल्दी घर आने का प्रोग्राम बनाना। बच्चे माँ बाप के पास आते हैं तो बचपन लौट आता है।
अंकित को मां ने जाने से पहले गले लगाया। उसको अपने गीले कंधे से सब कुछ महसूस हो गया था। मां की पीड़ा कहीं न कहीं उसकी भी पीड़ा थी। उस दिन अंकित को अपनी लाचारी पर बहुत रोना आया। उसका घर, रुपए पैसा उसका, पर वो अपने माँ बाप को हक से नहीं रोक सकता था। उस रोज अंकित को अपनी बेबसी पर बहुत अफसोस हुआ था। आज अंकित जिस तरह नशे में धुत भूमि को लेकर घर आया, उसके दिलो दिमाग में हलचल मचने के लिए काफी था। अंकित को बहुत अच्छे से मालूम हो चुका था कि भूमि ने आज सड़क पर जो नाटक किया है उससे भूमि को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आज तक कभी भी उसको किसी बात का पछतावा नहीं हुआ था। अगर भूमि को कहीं जरा सा भी पछतावा होता तो अंकित के साथ मिलकर समाधान खोजती, या फिर उसके पास अन्य कोई विकल्प तैयार था जिसकी वजह से वो किसी भी हद तक गिरने को तैयार थी। रात की सभी घटनाओं को सोच सोचकर अंकित के बार बार रोंगटे खड़े हो गए थे। ऐसा नहीं था कि गुजरे वक्त में दोनों के बीच छोटी मोटी नोकझोंक या हाथापाई न हुई हो, पर आज जो हुआ अंकित को सामान्य नहीं होने दे रहा था। भूमि का सड़क पर इस तरह चीखना, चिल्लाना और उस पर दो तीन बार थूकना उसको अंदर तक हिला गया था। बाहर जितनी शांति थी, अंकित के भीतर उतना ही तूफान था। अतीत की घटनाएं आज घटित हुए को और भी सुलगा रही थी। विवाह के साल भर बाद जब माँ बाप अंकित के यहाँ आए हुए थे, तब पड़ोस का एक छोटा बच्चा माँ के पास खेलने आया था। बच्चे को खिलाते खिलाते माँ ने ज्यों ही भूमि को देखा, न जाने क्यों वो भड़क गई और माँ से बोली, आप मुझे अभी बच्चे बच्चे के लिए मत बोलना, हमें अपनी लाइफ पूरी तरह एंजॉय करनी है। अगर बच्चा आ गया तो हमें एंजॉय नहीं करने देगा। मुझे अपनी पूरी जिंदगी इन सब टंटों में नहीं लगानी। माँ ने कुछ नहीं कहा था, तब भी वो भूमि की बात सुनकर सिर्फ मुस्कुरा दी और बोली, तुम दोनों खुश रहो, बस यही चाहती हूं। फिर अंकित को उल्हाना देते हुए भूमि बोली, अंकित तुम भी मुझसे बच्चों की बातें मत करना। अंकित कुछ नहीं बोला, क्योंकि भूमि ना समझी में बातों को कहीं का कहीं ले गई थी। बस उसको अपनी बात हर कीमत पर सही साबित करनी होती थी।
मां को उन दोनों के बीच होने वाली छुटपुट झड़पों का भी पता था। तभी वो कभी कभी छोटी मोटी सलाह सिर्फ अंकित को दिया करती थी। भूमि से सिर्फ कुछ जरूरी होता तभी बात करती। गुजरे वक्त में त्योहारों के मौके पर भूमि और अंकित के माँ बाप के पास दो तीन चक्कर लगे। भूमि का पीहर भी उसी शहर में होने से वो अधिकतर अपने मायके में ही रही। एकाध दिन ही अंकित के माँ बाप के पास रुकी। अंकित ने जब उसे अपने माँ बाप के पास भी रुकने का बोला तो वो पलट कर बोली, तुम्हारे माँ बाप हैं, तुम उनके पास रुको, जितनी सेवा करना चाहो करो, कौन रोकता है तुम्हें? मैंने तुमसे कभी कहा कि तुम मेरी माँ के पास आकर रहो? मुझे अपनी माँ के पास ही रुकना है। तुम्हारी माँ के पास तो तुम्हारे पापा रहते हैं, मगर मेरी माँ तो अकेली रहती है। भूमि को कभी अंकित के माँ पापा अपने माँ पापा नहीं लगे। अंकित को उसका तुम्हारे पापा तुम्हारी मम्मी करके बात करना हमेशा चोटिल करता था, जबकि उसने कभी ऐसे संबोधन का प्रयोग नहीं किया था। भूमि ने अहम संतुष्टि के लिए सिर्फ विरोध करना सीखा था। अंकित की सारी रात लगभग जागते हुए कटी। बार बार रात की घटनाएं विभत्स और डरावने चलचित्रों के जैसे चलती रही। वो अपने आप को बहुत छोटा और घृणित महसूस कर रहा था। कंपनी में ऊंचे ओहदे और मान सम्मान को जीने वाले अंकित के मन की टूटन उसे आहत कर रही थी। लोग उसके आत्मीय व्यवहार के प्रेमी थे, मगर आज अंकित टूट कर बिखर रहा था। न जाने क्यों अंकित को लगा पापा मम्मा के रिटायर्ड होने से कहीं भूमि बौखला तो नहीं गई। कहीं उसे लग रहा हो कि सास ससुर उसके पास आकर रहने लगे तो उसकी स्वच्छंदता का क्या होगा। झूठी खुशियों की हवस ने भूमि के सोचने समझने की शक्ति को खत्म कर दिया था। हर बात में मनमानी करना उसकी आदतों में शुमार था। भूमि का व्यवहार शायद उसकी स्वच्छंदता से जुड़ी असुरक्षा भी थी। भूमि को काउंसलिंग की भी जरूरत थी, जिसको वो स्वीकारना नहीं चाहती थी। गुजरी जिंदगी का विश्लेषण करते करते कब अंकित की आंख लगी उसे पता नहीं चला। सवेरे जैसे ही छह बजे उसकी नींद झटके से खुली तो पास में भूमि को गहरी नींद सोए हुए देखा। भूमि नींद में भी गालियां बुदबुदा रही थी। आज पहली बार अंकित को भूमि का मासूम और सुंदर चेहरा बहुत विभत्स और डरावना लगा। वो अपना मुंह फेरकर जल्दी से बिस्तर से उठ गया।
अंकित की समझ में नहीं आ रहा था कि इस समय किससे बात करे, क्योंकि अब उसको लगने लगा था भूमि से बात करके समस्या का हल नहीं निकलेगा। अंकित ने सबसे पहले अपने लिए बड़े कप में चाय बनाई। उसका सिर दर्द से फटा जा रहा था। उसने दूसरे कमरे में जाकर मां को फोन लगाया। उसको पता था मां जाग चुकी होगी। जैसे ही मां ने फोन उठाया, मां बोलते ही अंकित के शब्द उसके गले में अटक गए और उसकी सिसकी निकल गई। उसकी आंखों में रुके आंसू बह चले। रात का घटनाक्रम अभी भी अंकित को घुटन दे रहा था। क्या हुआ है अंकित बेटा, इतने सवेरे सवेरे फोन, परेशान हो? जब अंकित की तरफ से वापस कोई आवाज नहीं आई तो मां को घबराहट हुई। मां, मैं भूमि के साथ नहीं रह पाऊंगा। मैंने बहुत कोशिश की भूमि के साथ निभाने की, पर मां उसका अहंकार और कुंठाएं हारते ही नहीं हैं। ऐसे में समय की मार या इलाज की जरूरत होती है। हो सकता है मैं कहीं गलत हूं, पर जब भी समझने समझाने की कोशिश की, भूमि ने झगड़ा खत्म नहीं किया, हमेशा ही बढ़ाया। कल रात को उसने, आप सुन नहीं पाएंगी, मैंने बहुत कोशिश की घर की बातों को घर में ही रख पाऊं। भूमि ने उनको सड़क पर लाकर खड़ा कर दिया है। सुबकते सुबकते अंकित ने अपनी बात जारी रखी। आगे स्थितियां और खराब होगी, मैं सहन नहीं कर पाऊंगा। आपकी ओढ़ाई शालीनता की अब धज्जियां उड़ने लगी है मां। इन हालातों में काम करना बहुत मुश्किल होगा। मैंने तो अपने पैरों पर ही कुल्हाड़ी मारी है। उनके रिश्ते दर्दों को काफी दिनों से भोग रहा हूं। आप दोनों इस उम्र में दुखी न हो, इसलिए नहीं बताया। अपनी बात बोलकर उसका घुटता हुआ मन भी शांत हुआ। अपनी बात मां से कहने के बाद अंकित को लगा कि वो मां की गोद में अपना सिर रखकर लेट गया हो और मां निरंतर उसके बालों में हाथ फेर रही हो। न जाने कितनी देर तक वो सुबकता रहा। फिर धीरे धीरे युवावस्था के उस अंतराल में पहुंच गया। मां उसकी घबराहट और बेचैनी को अपनी गोद में लेटाकर शांत किया करती थी और वो अपना सब कुछ मां के पास छोड़कर एक लंबी नींद लेता था।
तभी मां ने उसे पुकारा, अंकित, खुद को संभालो बेटा, मन को शांत रखना। मुझे भरोसा है अपने बेटे पर, उसके निर्णयों पर। मैं और तुम्हारे पापा तुम्हारे हर निर्णय में तुम्हारे साथ हैं बेटा, मुझसे बात करते रहना। मां को दोनों के रिश्ते का काफी अंदाजा साथ गुजारे हुए थोड़े से वक्त में हो गया था। मां न जाने कितनी देर तक संबल देने के लिए अपने बेटे के साथ चुपचाप बैठी रही। आप दोनों मेरे साथ हो तो मैं निर्णय लेने में कमजोर नहीं पड़ूंगा मां। कल रात से काफी परेशान था, अब आपसे बात करके मन थोड़ा शांत हुआ है। आपसे बात करता रहूंगा, ऑफिस के कुछ जरूरी काम हैं, अब मैं बाद में बात करूंगा। अंकित ने अपनी बात बोलकर फोन डिस्कनेक्ट कर दिया। बेटे के फोन डिस्कनेक्ट करते ही एक और मां की आंखों से उसके बेटे की पीड़ाओं का सैलाब आंसू बनकर उमड़ पड़ा। दूसरी ओर भूमि आने वाले कल से बेखबर बिस्तर पर मदहोश पड़ी हुई थी। थूकने जैसी और भी उच्छृंखलताओं का मोल इतना अप्रत्याशित भी हो सकता था, उसको ये समझना अभी बाकी था। उसको आती सुबह के उस अदृश्य तमाचे का आभास भी नहीं था जो उसके खोखले अहम पर पड़ने वाला था। बस यही थी कहानी। आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे किसी नई कहानी के साथ। नमस्कार।